हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए जो स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, वो बहुत ही कम सामान में बनने वाला है। बिल्कुल दो चीज़ों से आज हम स्नैक्स बनाएँगे जो हर किसी के घर में उपलब्ध होता है। और ये स्नैक्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आपको ये अनरसा जैसा लग रहा होगा, लेकिन स्वाद एकदम डिफरेंट और बहुत ही यूनिक है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें लेनी है ब्रेड। आप यहाँ पर वाइट ब्रेड और ब्राउन ब्रेड किसी भी ब्रेड का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने 10 से 11 पीस ब्रेड ली है। इससे काफ़ी ढेर सारे स्नैक्स तैयार होता है। और ब्रेड एक दो दिन पुरानी होनी चाहिए। अगर ब्रेड पुरानी नहीं है एक दो दिन तो आप इसको इस तरीके से पैन में ड्राई रोस्ट कर लीजिए हल्का सा दो मिनट के लिए, जिससे कि हल्की सी सूख जाए। मैंने यहाँ पर बिल्कुल ताज़ी ब्रेड है, इसी से मैं स्नैक्स बता रही हूँ, लेकिन ये स्नैक्स एक दिन पुरानी ब्रेड से बहुत ही बढ़िया बनता है। तब आपको इस तरीके से ये प्रोसेस करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, बस इसी तरह ग्राइंडिंग जार में डालिए और उसको ग्राइंड कर लीजिए। मैंने सारी ब्रेड को इस तरीके से थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है, जिससे ये हल्की सी सख्त हो जाए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आपकी ब्रेड सख्त है तो आप इसे बिल्कुल भी रोस्ट ना करें, बस इसी तरीके से ग्राइंड कर लें। अब मैंने इसको डाल दिया है ग्राइंडिंग जार में। सारी ब्रेड को दो बार में हम ग्राइंड कर लेंगे। इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर डालें, जिससे ये आसानी से ग्राइंड हो जाए। इसका हमने चूरा तैयार कर लिया है और इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बड़े मिक्सिंग बोल में। आगे के प्रोसेस में मैंने यहाँ पर लिया है सात से आठ मीडियम साइज़ के आलू। इन्हें मैंने छील कर धो लिया है। अब हम इसे मीडियम साइज़ वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं। सारे आलू को ग्रेट करने के बाद इसको अब हम मिक्स कर देते हैं ब्रेड के चूरे के साथ। आपको एक बात याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आगे और ऐसी रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को दबा लें। अब हम यहाँ पर ऐड करते हैं कुछ बेसिक मसाले। तो मैंने यहाँ पर ऐड किया है स्वाद के अनुसार नमक, पेरी पेरी मसाला, ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसके जगह पर चाट मसाला और पाव भाजी मसाले का मिक्सचर भी मिक्स कर सकते हैं। और साथ में मैंने डाला है रेड चिली फ्लेक्स। और अब हम सारी चीज़ों को ठीक से मिक्स कर लेते हैं।
इसे हमें बिल्कुल डो के फॉर्म में लाना है और ये बहुत ही आसानी से डो के फॉर्म में आ जाता है क्योंकि आलू को हमने ग्रेट किया था, इसमें खुद का स्टार्च होता है जिसकी वजह से यहाँ पर हमें बिल्कुल भी पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है और बहुत ही अच्छा सा डो के फॉर्म में ये तैयार हो जाता है मिक्सचर। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा मिक्सचर का पोर्शन लेना है, इस तरीके से इसको गोल करके इसमें बीच में स्पेस बना लेनी है और मैंने लिया है मोज़रेला चीज़। आपके पास जो चीज़ उपलब्ध है आप उसका यूज़ कर लें। मोज़रेला चीज़ से थोड़ा सा इसमें जो स्ट्रिंग्स बनते हैं वो बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो बस इसीलिए मैंने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का यूज़ किया है। सारे स्नैक्स को इसी तरीके से हम तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास चीज़ क्यूब्स है तो आप चीज़ क्यूब्स को ग्रेट कर लें और ग्रेट करने के बाद यूज करें। पीसेस में यूज़ ना करें क्योंकि फिर इसको मेल्ट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और ये स्नैक्स बहुत ही जल्दी तैयार होता है, बहुत ही कम समय में। जब भी आपके घर में कोई भी गेस्ट आ जाए तो आप इसे तुरंत बनाकर रख सकते हैं या एक दिन दो दिन पहले बनाकर फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर लिया है सफ़ेद तिल, जिससे ये स्नैक्स देखने में बहुत खूबसूरत लगता है और जब ये फ्राई हो जाता है तो बड़ा ही सौंधा सौंधा लगता है। इसके बाद इस पर मैंने इस पर इस तरीके से सफ़ेद तिल लगा दिया है। सारे स्नैक्स पर इसी तरीके से सफ़ेद तिल लगा देते हैं और यहाँ पर हमें बिल्कुल भी किसी भी बाइंडिंग की ज़रूरत नहीं होती है। इसको बस इसी तरीके से हल्का सा इसके ऊपर रोल करेंगे और तिल इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से स्टिक हो जाते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अनरसे जैसी गोली तैयार हुई है, जो देखने में बिल्कुल अनरसा लगती है और स्वाद एकदम डिफरेंट। सारा स्नैक्स तैयार हो गया है। अब हम करते हैं कढ़ाई में तेल को गरम और एकदम गर्म तेल में हम इसको डालेंगे और जितने कढ़ाई में एक बार में आ जाएंगे हम उतने स्नैक्स को इसमें डाल देते हैं और मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्लिप करते हुए इसको कर लेते हैं फ्राई एकदम गोल्डन होने तक। फ्राई होने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं दोस्तों। इसे आप किसी भी छोटी-मोटी पार्टी, बच्चों के बर्थडे पर पहले से बनाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं क्योंकि बहुत ही जल्दी बनने वाला स्नैक्स है और ये हर किसी को बहुत पसंद आएगा जब आप इसे चटनी सॉस के साथ सर्व करेंगे। ये बिल्कुल चीज़ से लबालब भरा रहता है। अभी मैं आपको इसको एक तोड़ कर भी दिखाती हूँ। देखिए कितना चीज़ी स्नैक्स है और चीज़ तो बच्चों को पसंद होता ही है, बच्चे इस चीज़ के दीवाने होते हैं। ये देखिए कितना चीज़ी स्नैक्स बना हुआ है, वो भी इसे आप मिनटों में तैयार कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं और ऐसी ही रेसिपी के साथ।